बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, friends and students. Chemistry class ninth chapter number one fundamentals of chemistry में आज जो हमारा टॉपिक है वो है Compound. Compound हम किस चीज़ को कहते हैं Chemistry में? When two or more elements chemically combined together in a fixed ratio by mass is called compound. Suppose करें दो या दो से ज़ायद एलिमेंट्स जब केमिकली कंबाइन हों और वो फिक्स्ड रेशो बाय मास में कंबाइन कर रहे हों और एक नई चीज़ बना रहे हों तो उसे हम Compound, उस चीज़ को हम Compound कहते हैं। यानी इससे नई चीज़ जो है ना वो बन जाती है। दो एलिमेंट्स या दो से ज़्यादा एलिमेंट्स जब आपस में केमिकली कंबाइन होते हैं और वो क्या होते हैं, फिक्स्ड रेशो बाय मास होते हैं। सपोज़ कर रहे हैं हम यहाँ पर एच टू ओ की मिसाल ले रहे हैं, एच टू ओ। जी बेटा, तो एच टू ओ हम देखेंगे यहाँ पर ये वाटर का केमिकल फार्मूला है। जब हम इसकी कंपोजिशन देखते हैं वाटर की Chemistry के अंदर इस Compound की, तो हमने जिस तरह बताया कि टू आर दो या दो से ज़ायद एलिमेंट्स केमिकली जब कंबाइन हों तो वो कोई ना कोई नई चीज़ बनाते हैं और वो फिक्स्ड रेशो बाय मास होती है। तो यहाँ पर हम अगर हाइड्रोजन देखें तो और दूसरा कौन सा एलिमेंट है, ऑक्सीजन है हमारे पास। तो यहाँ पर हाइड्रोजन के जो एटम्स हैं वो दो हैं और बाय मास हाइड्रोजन वन है, ऑक्सीजन एटॉमिकली यहाँ पर वन है और उसका जो मास है वो सिक्सटीन है। यहाँ पर अगर हम देखेंगे टू वन ज़ा टू, वन सिक्सटीन ज़ा सिक्सटीन। अब इसको हम फिक्स्ड रेशो बाय मास देखेंगे, टू वन ज़ा टू और टू एट ज़ा सिक्सटीन। तो ये जो Compound वाटर है ये फिक्स्ड रेशो बाय मास क्या है, वन रेशो एट। तो ये एक Compound बन गया जो दो या दो से ज़ायद केमिकली एलिमेंट से मिलकर बना है। ऐसे ही दूसरी भी बहुत सारी मिसालें हैं, जो भी चीज़ें हम देख रहे हैं वो अगर केमिकली कंबाइंड हो और फिक्स्ड रेशो बाय मास हो तो हम उसे क्या कहते हैं कि वो एक Compound बन गया। और दूसरी मिसाल देखें हम ले रहे हैं भाई ग्लूकोज की मिसाल है यहाँ पर, सी सिक्स हम ले रहे हैं H twelve and O six. यहाँ पर देखें कार्बन के जो एटम्स हैं वो छः हैं और कार्बन का जो मास है ना वो है बारह। इसी तरह हाइड्रोजन ट्वेल्व एटम्स और मास वन, इसी तरह ऑक्सीजन के सिक्स एटम्स और सिक्सटीन इसका मास है। सो सिक्स ट्वेल्व ज़ा सेवेंटी टू, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व एंड सिक्स सिक्सटीन ज़ा नाइन्टी सिक्स। अगर हम यहाँ पर इसको सिंपल रेशो में निकालें, फिक्स्ड रेशो बाय मास, तो ट्वेल्व की टेबल जो है ना तीनों नंबर्स पर हम लगा सकते हैं। ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, Twelve six the seventy two and ninety six पे ट्वेल्व की टेबल एट टाइम आती है। तो ग्लूकोज जो Compound है वो फिक्स्ड रेशो बाय मास क्या है? Carbon six, hydrogen one and oxygen eight. तो ये Compound की सिंपल सी डेफिनेशन, उसकी मिसाल दी। आगे देखते हैं उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या-क्या हो सकती हैं। ठीक है बेटा, तो यहाँ पर क्लियर हो गई ये बात कि <clears throat> Compound जो है वो फिक्स्ड रेशो बाय मास होता है। तो इससे नतीजा क्या निकलता है, जब दो या दो से ज़ायद एलिमेंट्स केमिकली कंबाइन होकर या बॉन्डेड होकर एक नई चीज़ बना रहे हैं तो नतीजा क्या निकलता है, newly different properties possessing substance formed. यहाँ से ये पता चल रहा है कि नतीजतन जो है ना एक डिफरेंट हमें सब्सटेंस मिल जाता है जिसकी प्रॉपर्टीज़ एक अलहदा प्रॉपर्टीज़ होती हैं। सो, ये जो बॉन्डिंग वगैरह होती है या कॉम्बिनेशन होती है एलिमेंट्स के आपस में, ये दो किस्म के बॉन्ड की होती है। ठीक है, so the type of bond holding elements may be ionic bond और कोवेलेंट बॉन्ड्स। या तो आयोनिक बॉन्ड्स होंगे जो दो एलिमेंट्स या दो से ज़ायद एलिमेंट्स बनकर नई चीज़ बना रहे हैं, वो जो वो या तो आयोनिक बॉन्ड के ज़रिए अपना एक दूसरे के साथ बॉन्ड क्रिएट करके या कंबाइन होकर मिले होंगे केमिकली, या कोवेलेंटली जो है ना वो फॉर्म किए हुए होंगे। तो आयोनिक बॉन्ड्स की जो मिसालें यानी जो सब्सटेंसेस हमें कॉमनली हम देख रहे हैं, एक तो एन ए सी एल है जिसे हम सोडियम क्लोराइड भी कहते हैं। अच्छा, दूसरी मिसाल ले लें, ये कॉपर सल्फेट भी है, अच्छा sorry copper sulphate, copper sulphate और पोटेशियम ब्रोमाइड है। सो ये जो है ना copper sulphate and potassium bromide. So चलें कोवेलेंट बॉन्ड्स की मिसालें देख रहे थे। वो पहले तो वाटर है भाई एच टू ओ, ये कोवेलेंटली बॉन्डेड होते हैं एटम्स, ठीक है, एलिमेंट्स, तो ये केमिकली वाटर है। एंड मीथेन देख लें सी एच फोर, ये भी जो है ना कोवेलेंटली बॉन्डेड है। कार्बन डाइऑक्साइड देख लें, कॉमन जो मिसालें हैं इनकी। So hope you have understood the topic. आज हमने class ninth chemistry chapter number one से Compound को स्टडी किया है, उसकी मिसालें देखी हैं।